सभी लोगों को नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का agri coaching by Vikas sir. अगर आप लोग I C R, J R F, S R F, A R S, NET, I B P S, F O, double A O, A O, agriculture supervisor, other agriculture competitive exam की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को जरूर देखिए। चलिए शुरुआत करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि आंवला का उत्पत्ति स्थान क्या है। ठीक है, आपको बताना है आंवला का उत्पत्ति स्थान क्या है। ईरान है, चाइना है, या भारत है, या इंडो वर्मा है। ठीक है, चारों ऑप्शन में से बताइए कौन सा उत्पत्ति स्थान यानी कि आंवला का है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि आंवला का उत्पत्ति स्थान कहाँ माना गया है, इंडिया माना गया है, यानी कि भारत माना गया है। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं ईरान का। ईरान का उत्पत्ति स्थान किस कौन से फल के लिए है, तो अनार का। अनार का उत्पत्ति स्थान कहाँ माना गया है, ईरान माना गया है। बात करते हैं संतरा का उत्पत्ति स्थान चाइना माना गया है। ठीक है, संतरा का उत्पत्ति स्थान कहाँ माना गया है, चाइना माना गया है। और बात करते हैं एंडोवर्मा। एंडोवर्मा किसका उत्पत्ति स्थान है, यानी कि आम का। ठीक है, आम का उत्पत्ति स्थान एंडोवर्मा माना गया है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो पर। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। हमारे चैनल का नाम है agri coaching by Vikas sir. ठीक है, यहाँ चैनल का नाम आप देख सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर दो की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर दो कह रहा है चावल की फसल में कौन सी जीन उपस्थित होती है। ठीक है, आपको बताना है चावल की फसल में कौन सी जीन उपस्थित होती है। पहला ऑप्शन है नौरीन, दूसरा है टिफ्ट तेईस, चौथा है काफिर और चौ, चौथा है डी जी ऊ जीन। ठीक है, और यहाँ पे तीसरा है काफिर। चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि चावल की कौन चावल के अंदर कौन सी जीन उपस्थित होती है। ठीक है, ये आपको बताना है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चावल के अंदर जो जीन होती है वो डी जी ओ जीन होती है। ठीक है, यानी कि फोर्थ ऑप्शन जो है ये सही हो जाएगा। बात करते हैं नौरीन। नौरीन टेन किसका है जीन है, ये गेहूं का हो जाएगा। ठीक है, गेहूं का बौना जीन जो होता है नौरीन टेन जिसको कहा जाता है, ये गेहूं का हो जाएगा। टिफ्ट तेईस ये किसका हो जाएगा, ये बाजरे का हो जाएगा। ठीक है, बाजरे का जीन हो जाएगा। बात करते हैं काफिर। काफिर किसका हो जाएगा, ज्वार का हो जाएगा। ठीक है, ये आप चारों ऑप्शन के बारे में याद रखेंगे। ठीक है, गेहूं में जो जीन उपस्थित होती है उसका नाम होता है नौरीन टेन, और बाजरे के अंदर जो जीन होता है उसका टिफ्ट तेईस होता है, और ज्वार के अंदर जो जीन होता है उसका नाम काफिर होता है, और चावल के अंदर जो जीन होता है उसका नाम होता है डी जी ओ जीन। ठीक है, ये चार ऑप्शन के बारे में आप याद रखेंगे। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पर। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पर। क्वेश्चन नंबर तीन कह रहा है पाले के प्रति सर्वाधिक संवेदनशील फल है। ठीक है, आपको फल के बारे में बताना है, ना कि सब्जी के बारे में बताना। ठीक है, तो पाले के प्रति सर्वाधिक संवेदनशील फल कौन सा हो जाएगा, पपीता है, आंवला है, अमरूद है या सभी है। इन चारों ऑप्शन में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर पपीता। ठीक है, पपीता जो होता है पाले के प्रति सर्वाधिक संवेदनशील फल होता है। इसके बाद जो आता है सेकंड नंबर पर, पपीता के बाद जो सेकंड नंबर पर आता है आंवला। ठीक है, पपीता के बाद आंवला जो होता है सेकंड नंबर पर पाले के प्रति संवेदनशील होता है। उसके बाद जो आंवला के बाद जो संवेदनशील फल आता है वो होता है अमरूद, ठीक है। तो ये क्रम से है, पहले पपीता आएगा, सेकंड नंबर पर आंवला, तीसरे नंबर पर अमरूद आ जाएगा। अब बात करते हैं सब्जी के अंदर सबसे ज़्यादा संवेदनशील वाली सब्जी कौन सी हो जाएगी, तो सबसे ज़्यादा संवेदनशील हो जाएगी सब्जी टमाटर, ठीक है। उसके बाद कौन सी आएगी, उसके बाद आ जाएगा बैगन, ठीक है। ये दो सब्जियां जो होती हैं सबसे ज़्यादा पाले के प्रति संवेदनशील होती हैं, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार पर। चलिए क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है, ठीक है। आपको बताना है बकरी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है। पहला ऑप्शन है अबिका नगर टोंक, दूसरा है मखदूम मथुरा, तीसरा इज्जत नगर यूपी, चौथा है जोहड़ बीर बीकानेर। इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर मखदूम मथुरा के अंदर, ठीक है। मखदूम मथुरा के अंदर क्या है, केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान स्थित है, ठीक है। बात करते हैं अबिका नगर टोंक के अंदर, यानी कि राजस्थान में है, तो यहाँ पर कौन सा अनुसंधान संस्थान स्थित है, तो यहाँ पर हो जाएगा C S C S W R I, ठीक है। इसको कहते हैं central sheep and wool research institute, कहाँ पर है, ये अबिका नगर टोंक में हो जाएगा, ठीक है। बात करते हैं इज्जत नगर, इज्जत नगर यूपी में कौन सा है, केंद्रीय पक्षी अनुसंधान संस्थान, ठीक है, ये हो जाएगा इज्जत नगर में। उसके बाद बात करते हैं जोहड़बीर बीकानेर के अंदर, यानी कि राष्ट्रीय ऊंट अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है, ये जोहड़बीर बीकानेर में है स्थित, ठीक है, ये आप याद रखेंगे चारों। उसके बाद चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं पाँच पर। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच कह रहा है पेल्ट प्राप्ति हेतु किस नस्ल के मेमनों की हत्या की जाती है, ठीक है। आपको बताना है पेल्ट प्राप्ति हेतु किस नस्ल के मेमनों की हत्या करते हैं। इसमें काराकुल है, जैसलमेरी है, मेरिनो है और चोकला, ये चार नस्लें हैं। इसमें से बताइए पेल्ट प्राप्ति के लिए कौन सी ऐसी नस्ल है जिसकी मेमनों की या छोटे बच्चे जो होते हैं उनकी हत्या कर देते हैं, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि काराकुल। काराकुल यहाँ पे देख सकते हैं, इसकी काराकुल की प्रजाति है भेड़ की, और इसकी खाल है, खाल से क्या बनाए जाते हैं, टोपी, टोपी बनाई जाती है और सर्दियों के गर्म वस्त्र, ठीक है, सर्दियों के गर्म वस्त्र बनाए जाते हैं इससे, हैं, ये काफ़ी महंगे दाम पर मिलते हैं। तो तो इसलिए इनको क्या, या इनके मेमने क्या करते हैं, हत्या कर देते हैं, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। उसके बाद बात करते हैं जैसलमेरी की। जैसलमेरी जो होता है ये यानी कि इसकी खास पहचान क्या है, तीन से चार दिन तक, ठीक है, तीन से चार दिन तक बिना पानी पिए रह सकती है, ठीक है, बिना पानी पिए यह रह सकती है, रह सकती है। ये रेगिस्तान के लिए काफ़ी उपयोगी है, ठीक है, रेगिस्तान के क्षेत्र में अच्छे से इसको पाली जा सकती है क्योंकि तीन से चार दिनों तक ये आसानी से उस रेगिस्तानी क्षेत्र में रह सकती है। उसके बाद करते हैं मेरिनो, ठीक है। मेरिनो यानी कि विश्व में सबसे ज़्यादा ऊन उत्पादन करने वाली जो नस्ल है वो मेरिनो है, ठीक है। विश्व में सबसे ज़्यादा ऊन उत्पादन करने वाली ये नस्ल है, ठीक है। पूरे विश्व में 80 प्रतिशत जो है ऊन इसी से प्राप्त किया जाता है, यानी कि मेरिनो से ही ऊन को प्राप्त किया जाता है। उसके बाद बात करते हैं चोकला की। चोकला यानी कि भारत और राजस्थान, भारत और राजस्थान की, ठीक है, भारत और राजस्थान की इसको मेरिनो कहा जाता है, ठीक है। ये आप याद रखेंगे, पूछता क्वेश्चन, भारत भारत की मेरिनो किस नस्ल को कहा जाता है, चोखला, या राजस्थान की मेरिनो किस नस्ल को कहा जाता है, तो चोखला जो नस्ल है भेड़ की इसको कहा जाता है, ठीक है। इन चारों ऑप्शनों पर ध्यान देंगे। तो हमारे पेल्ट प्राप्ति करने के लिए जो मेमनों की हत्या करते हैं तो काराकुल जो नस्ल है भेड़ की उसमें हत्या करते हैं, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं छः पर। चलिए क्वेश्चन नंबर छः, क्वेश्चन नंबर छः कह रहा है जौ की छिलके रहित प्रजाति बताना है, ठीक है। आपको इसमें से छिलके रहित जौ की प्रजाति कौन सी है, आर डी तीन सौ सत्तासी, I L दो, रत्ना या डोलमा, इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं पहले ऑप्शन से, यानी कि आर डी तीन सौ सत्तासी से। आर डी तीन सौ सत्तासी को राज किरण भी कहा जाता है, ठीक है, राज किरण के नाम से भी जाना जाता है। ये पूछा जाता है एग्जामों की आर डी तीन सौ सत्तासी को किस और नाम से जाना जाता है, तो राजकिरण के नाम से भी जाना जाता है। इसकी एक खासियत है, यानी कि मोल्या, ठीक है, मोल्या जो रोग लगता है, मोल्या रोग के प्रतिरोधी है, ठीक है, मोल्या रोग के प्रतिरोधी है। बात करते हैं I L दो, I L दो जो किस्म है, यानी कि ये लवणीय और क्षारीय मृदा के प्रतिरोधी है, ठीक है, लवणीय और क्षारीय प्रतिरोधी है, ठीक है। ये भी याद रखेंगे कि लवणीय और क्षारीय मृदा में प्रतिरोधी किस्म कौन सी है, जो कि I L दो है, ठीक है। उसके बाद रत्ना की बात कर लेते हैं। रत्ना के बारे में जानते हैं, मैंगो की भी किस्म है, उसके बाद ये जौ की भी एक किस्म है, ये आई ए आर आई द्वारा विकसित की गई, ठीक है, यानी कि निर्मित की गई है ये किस्म आई ए आर आई द्वारा निर्मित की गई रत्ना, ठीक है, ये भी जौ की किस्म है। उसके बाद बात करते हैं डोलमा की। डोलमा जो कि छिलके रहित प्रजाति है, ठीक है, ये हमारे क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, यानी कि डोलमा। डोलमा कैसी किस्म है, जो कि एक छिलके रहित किस्म है, ये आप याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं सात पर। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर सात पे। क्वेश्चन नंबर सात कह रहा है वायुमंडल की किस परत में ओजोन मंडल ओ थ्री पाई जाती है, ठीक है, आपको बताना वायुमंडल की किस परत में ओजोन मंडल यानी कि ओ थ्री पाई जाती है, समताप मंडल में, क्षोभ मंडल में, मध्य मंडल में, अयन मंडल में। चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि ओजोन मंडल किसमें पाई जाती है, समताप मंडल में पाई जाती है, हमारा ए वाला करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बात कर लेते हैं क्षोभ मंडल की। मौसम संबंधी जितनी भी घटनाएं होती हैं, बारिश वगैरह, ओलावृष्टि, ठीक है, कुछ भी जो भी होता है, मौसम संबंधी जितनी घटनाएं होती हैं वो कौन से किसमें होती हैं, वो क्षोभ मंडल में होती है, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। उसके बाद बात कर लेते हैं मध्य मंडल। मध्य मंडल कैसा है, सबसे गर्म मंडल है, ठीक है, सबसे गर्म सबसे गर्म जो होता है वो मध्य मंडल होता है, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। उसके बाद आयन मंडल की बात कर लेते हैं, यानी कि संचार संबंधी जितनी भी क्रियाएं होती हैं, ठीक है, वो किस में होती हैं, वो आयन मंडल में होती है, ठीक है। जैसे उपग्रह वगैरह जितने भी होते हैं, सब चीज़ संचार वाली जो इंटरनेट वगैरह सब चीज़ चलता है, तो ये आयन मंडल से ही होता है, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। लेकिन यहाँ पूछा था ओजोन मंडल में ओ थ्री पाई जाती है, तो किसमें पाई जाती है, समताप मंडल में पाई जाती है। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं आठ पर। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। हमारे चैनल का नाम है agri coaching by Vikas sir, ठीक है। इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब अधिक से अधिक करने की कोशिश करिए। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ पर। क्वेश्चन नंबर आठ कह रहा है खजूर का प्रवर्धन किसके द्वारा किया जाता है, ठीक है। आपको बताना खजूर का प्रवर्धन किसके द्वारा किया जाता है। यहाँ पे खजूर के प्लांट देख सकते हैं, ये सब खजूर के प्लांट्स हैं और यहाँ पर खजूर लगे हुए हैं, ठीक है, ये भी देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पूछ रहा है खजूर का प्रवर्धन किसके द्वारा होता है, स्वाड सकर्स द्वारा, स्टूलिंग द्वारा, बीज द्वारा या ऑफशूट द्वारा। इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि खजूर का हमेशा प्रवर्धन जो होता है ऑफशूट द्वारा ही किया जाता है, ठीक है, ऑफशूट द्वारा ही किया जाता है। बात करते हैं स्वाड सकर्स द्वारा। स्वाड सकर्स द्वारा किस किसमें प्रवर्धन में लेते हैं, तो केले के अंदर जो प्रवर्धन किया जाता है वो स्वाड सकर्स द्वारा ही प्रवर्धन किया जाता है, यानी कि स्वाड सकर्स का वेट कितना होता है, सात सौ पचास ग्राम होना चाहिए, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। उसके बाद बात करते हैं स्टूलिंग। स्टूलिंग विधि किसमें अपनाई जाती है, यानी कि अमरूद के अंदर स्टूलिंग विधि अपनाई जाती है, ठीक है। प्रवर्धन की सबसे अच्छी जो मैथ विधि है अमरूद में, वो स्टूलिंग मेथड को ही अपनाया जाता है, ठीक है, इसको ढेरी विधि भी कहा जाता है। चलिए बात करते हैं बीज द्वारा। बीज द्वारा किसमें प्रवर्धन होता है, ये आप लोग जानते हैं, पपीता के अंदर सिर्फ बीज द्वारा ही प्रवर्धन किया जा सकता है, ना कि उसका कलम द्वारा, बडिंग द्वारा, कटिंग द्वारा किसी के माध्यम से नहीं लगा सकते हैं, सिर्फ बीज द्वारा ही उसका प्रवर्धन किया जाता है, ठीक है, पपीता के अंदर, ये आप याद रखेंगे। चलिए हमारे क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया, यानी कि फोर्थ नंबर, ठीक है, खजूर का प्रवर्धन ऑफ शूट द्वारा ही करते हैं, ठीक है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ पर। चलिए क्वेश्चन नंबर नौ, क्वेश्चन नंबर नौ कह रहा है अनाज वर्गीय परिवार में किस फसल में सर्वाधिक प्रोटीन पाई जाती है, ठीक है। आपको बताना है जो सीरियल क्रॉप्स हैं इसके अंदर किस कौन से क्रॉप्स के अंदर सबसे ज़्यादा प्रोटीन की हाईएस्ट प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है, ठीक है। गेहूं के अंदर, चावल के अंदर, मक्का के अंदर या बाजरा के अंदर, चारों में से बताइए कौन किसके अंदर सबसे ज़्यादा प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है, ठीक है। पहले ऑप्शन की बात कर लेते हैं, तो पहला ऑप्शन जो गेहूं के अंदर प्रोटीन कितनी मात्रा पाई जाती है, ग्यारह से लेके चौदह प्रतिशत तक गेहूं के अंदर प्रोटीन पाई जाती है। बात करते हैं चावल के अंदर, चावल के अंदर प्रोटीन कितनी पाई जाती है, यानी कि छः से लेकर सात प्रतिशत तक प्रोटीन पाई जाती है चावल के अंदर। मक्का की बात कर लेते हैं तो मक्का के अंदर दस से लेकर ग्यारह प्रतिशत तक प्रोटीन पाई जाती है। अब बाजरा की बात कर लेते हैं, बाजरा के अंदर ग्यारह से लेके बारह प्रतिशत तक प्रोटीन पाई जाती है, ठीक है। यानी कि इसमें से बताइए सबसे ज़्यादा किसमें है, तो सबसे ज़्यादा प्रोटीन की मात्रा गेहूं के अंदर है, ठीक है। तो सीरियल क्रॉप में यानी कि अनाज वर्गीय जो फैमिली है इसके अंदर प्रोटीन की मात्रा सबसे हाईएस्ट जो होती है गेहूं के अंदर देखने को मिलता है। तो हमारे क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा यानी कि फर्स्ट वाला, गेहूं के अंदर प्रोटीन की मात्रा 11 से 14 परसेंट पाई जाती है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 10 पर। चलिए क्वेश्चन नंबर 10 की बात करते करते हैं। 10 नंबर क्वेश्चन कह रहा है बीसवीं पशु गणना, ठीक है, बीसवीं जो पशु गणना हुई थी 2019 के अनुसार भारत में पशु संख्या और मुर्गियों मुर्गी पालन कितना है, ठीक है। आपको दो चीज़ें मिलियन में बताना है, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ मिलियन में बताना है आपको किसकी किसकी संख्या बताना है, एक पशु संख्या बताना है, दूसरा है मुर्गी पालन संख्या, ठीक है, दोनों में से आपको दोनों बताना है कितना कितना था बीसवीं जो पशु गणना हुई थी 2019 में उसके अनुसार। पहला ऑप्शन है पाँच सौ पैंतीस पॉइंट सात आठ, ठीक है, ये हो गया पशु संख्या या मुर्गियों की आठ पॉइंट पाँच एक पॉइंट नौ एक, दूसरा है पाँच सौ बारह पॉइंट जीरो छः और सात सौ उनतीस पॉइंट दो एक, तीसरा ऑप्शन है एक सौ बानवे पॉइंट चार छः या पचास पॉइंट चार दो, ठीक है, या इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा इसमें यानी कि फर्स्ट वाला, ठीक है। तो इसमें पशु संख्या की संख, पशुओं की संख्या कितनी थी, पाँच सौ पैंतीस पॉइंट सात आठ मिलियन, ठीक है, ये पशुओं की संख्या हो गई थी। और मुर्गी पालन में इनकी संख्या कितनी हो गई थी, आठ सौ इक्यावन पॉइंट नौ एक, ठीक है, ये मिलियन में इतनी संख्या होती। तो ये 2019 के अनुसार था, ठीक है, 2019 के अनुसार था, यानी कि बीसवीं जो पशु गणना हुई थी उनके अनुसार। सेकंड नंबर पे जो है ये किसके अनुसार है, यानी कि 2012 के अंदर जो जनगणना हुई थी, ठीक है, पशु गणना, उसके अनुसार है, यानी कि ये उन्नीसवीं जो पशु गणना हुई थी उनके अनुसार है ये सेकंड वाला, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। पाँच सौ बारह पॉइंट जीरो छः ये हो गया पशु संख्या, और उसके बाद मुर्गी पालन सात सौ उनतीस पॉइंट दो एक, ये उन्नीसवीं जनगणना यानी कि 2012 में हुई थी उनके। तो हमको करंट देखना तो हमारा करंट आंसर हो जाएगा यानी कि फर्स्ट वाला तीन सौ पैंतीस पॉइंट सात आठ, ये हो गया पशु संख्या, और ये मुर्गी पालन का आठ सौ इक्यावन पॉइंट नौ एक। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं ग्यारह पर। चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की। ग्यारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है पौधों में पौधों को अपना जीवन चक्र पूरा करने के लिए कितने पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है, ठीक है। आपको बताना है एक प्लांट है कोई, उसको अपना जीवन चक्र पूरा कंप्लीट करने के लिए कितने पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। तो इसमें ऑप्शन में है सोलह है, पंद्रह है, सत्रह है या उन्नीस, चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग बताइए जल्दी से जल्दी इसका आंसर दीजिए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि सत्रह, ठीक है, तीसरे नंबर पे जो ऑप्शन है सत्रह, तो ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। पहले पोषक तत्वों की संख्या कितनी थी, सोलह थी, ठीक है, एक इसमें बढ़ गया, निकल ए आई बढ़ गया है, तो कुल पोषक तत्वों की संख्या कितनी हो गई, सत्रह हो गई, ठीक है। एक एक पौधे को अपना जीवन चक्र करने के लिए पूरा करने के लिए कितने पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है, यानी कि सत्रह पोषक तत्वों की आवश्यकता पड़ती है, ये आप याद रखेंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह पर।
क्वेश्चन नंबर बारह, क्वेश्चन नंबर बारह कह रहा है बैर की आगेती किस्में, ठीक है। यहाँ पे बैर का प्लांट देख सकते हैं, फल लगे हुए हैं इसमें, ठीक है। इसकी पछेती किस्म बताना है कौन सी है, गोला है, सेब है, उमरान है या इलायची है, ठीक है। चारों में से बताइए कौन सी सही हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा यानी गोला, गोला बैर की आगेती किस्म है, ये आप याद रखेंगे, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। बात कर लेते हैं सेब की। सेब की जो किस्म है ये मध्यम किस्म है, ठीक है, यानी कि मध्यम है, ना कि अगेती ना पछेती, ये मध्यम किस्म है, ठीक है। उसके बाद उमरान और इलायची, ये ये कैसी किस्म है, ये पछेती किस्म है, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। उमरान और इलायची कैसी किस्में हैं, पछेती है, और सेब जो है मध्यम है, और गोला जो होता है आगेती किस्म है, ठीक है, ये याद रखेंगे। कभी कभी पूछ लेता है गोला किसकी प्रजाति है, तो ये बैर की हो जाएगी, गोला है, सेब है, उमरान है, इलायची, ये सब कितनी किसकी किस्में हैं, बैर प्रजाति की किस्में हैं, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं तेरह पर। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह पर। क्वेश्चन नंबर तेरह कह रहा है स्मोकी गंध घी में कौन सी विधि का मुख्य अवगुण है, ठीक है, आपको बताना है स्मोकी गंध घी में कौन सी विधि का एक मुख्य अवगुण है। आपको बताना मक्खन से घी तैयार करने पर गंध इस प्रकार की आती है, स्मोकी गंध आती है, या क्रीम से घी बनाने पर स्मोकी गंध आती है, या देसी विधि से घी बनाने पर स्मोकी गंध आती है, या विदेशी विधि से घी तैयार करने में इस प्रकार की गंध आती है, ठीक है। चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर होगा। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ की, यहाँ से देसी विधि से घी बनाने पर, ठीक है। देसी विधि से घी बनाने पर किस प्रकार की गंध आती है, स्मोकी गंध किसकी घी के अंदर आती है देसी विधि में, ठीक है। यहाँ पे जो देख रहे हैं देसी विधि है, पहले दूध निकाला जाता है, मक्खन बनाया जाता है, मक्खन से मक्खन निकाला जाता है, मक्खन को फिर पकाया जाता है, फिर घी तैयार होता है, ठीक है। ये हमारे यहाँ देसी विधि है, ठीक है, इसमें स्मोकी गंध आती है, ठीक है। अब बात करते हैं कि घी, घी के अंदर वसा कितनी परसेंट होती है, नाइन्टी नाइन पॉइंट से ज़्यादा होती है, ठीक है, यानी कि 99.5% जो होती है वसा इसके अंदर होती है घी के अंदर। अब एक चीज़ और, अगर 0.5 से प्रतिशत से नमी अधिक हो जाए, ठीक है, नमी अधिक हो जाए तब क्या होगा, तो उसमें मछली जैसी गंध आने लगती है, ठीक है, जैसे मछली होती है मछली जैसी गंध आने लगती है। आप याद रखेंगे 0.5 प्रतिशत से अधिक नमी होने पर मछली जैसी या मछली की तरह या सड़ी हुई मछली जैसी गंध आने लगती है उसमें, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। उसके बाद एक और एक चीज़ और याद रखेंगे कि जो गंध आती है, ठीक है, जो दुर्गंध आती है, दुर्गंध वो किसके कारण आती है, एक्रोलीन के कारण, ठीक है। एक्रोलीन के कारण क्या होता है, घी में दुर्गंध आती है, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से काफ़ी बार एग्जामों में क्वेश्चन उठा है कि घी में जो दुर्गंध आती है किसके कारण आती है, एक्रोलीन के कारण आती है, ठीक है। और एक चीज़ और इसमें घी में जो सुगंध आती है, ठीक है, कभी कभी पूछ लेता है घी में जो सुगंध आती है किसके कारण आती है, तो उसको भी आप याद रखेंगे डाई एसिटिल, ठीक है, डाई एसीटिल के कारण क्या होता है, डाई एसिटिल के कारण उसमें सुगंध आती है, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। और दुर्गंध एक्रोलिन के कारण आती है। और जीरो पॉइंट पाँच पाँच प्रतिशत से अधिक नमी होने पर कैसे होता है, मछली जैसी सड़ी हुई गंध आती है घी के अंदर, ठीक है। तो हमारा यहाँ क्वेश्चन पूछा स्मोकी गंध घी के अंदर मुख्य अवगुण किसका है, तो देसी विधि से घी निकालने पर ऐसा होता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं चौदह पर। चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह की बात कर लेते हैं। चौदह नंबर क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से पंच कल्याणी या पंजाबी भैंस किस नस्ल की भैंस को कहते हैं, ठीक है। आपको बताना है किस नस्ल की भैंस को पंच कल्याणी या पंजाबी भैंस के नाम से जाना जाता है, ठीक है। पहला ऑप्शन है मेहसाना, दूसरा है नीली रावी, तीसरा है मुर्रा है, चौथा है जाफराबादी। इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा यहाँ नीली रावी, ठीक है। पंच कल्याणी क्यों कहा जाता है, क्योंकि इसके चेहरे पर, ठीक है, चेहरे पर, माथे पर, ठीक है, माथा हो गया, और थूथन पर, थूथन पर, टांगों पर, ठीक है, टांगों पर और पूंछ पर, ठीक है, पूंछ पर, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, पांचों जगह पर क्या होता है, इसका कलर जो होता है व्हाइट कलर का होता है, सफ़ेद रंग का होता है। यहाँ पे देख सकते हैं पूंछ भी इसकी सफ़ेद है और टांगों, ये थूथन का जो कलर होता है ये भी वाइट कलर का होता है, माथे का कलर भी वाइट होता है, ठीक है। और पैर पैर के निचले जो भाग होते हैं यहाँ पर भी सफ़ेद रंग का, इसका जो आंखें होती है ये भी वाइट कलर की होती है, ठीक है। इसलिए इसको क्या कहते हैं, पंच कल्याणी के नाम से या पंजाबी भैंस के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। बात करते हैं मेहसाना की। मेहसाना जो यहाँ पर देख रहे हैं मेहसाना लिखा हुआ, मेहसाना कैसी किस्म है, ये द्विसंकर किस्म है, ठीक है। द्विसंकर किस्म कौन सी होती है, तो मेहसाना हो गई। और हमारे करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी नीली रावी, ठीक है। अब बात करते हैं मुर्रा की। मुर्रा को क्या कहते हैं, ब्लैक ब्यूटी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। ब्लैक ब्यूटी के नाम से किसे जाना जाता है, मुर्रा को जाना जाता है। और दिल्ली बेफेलो के नाम से भी जाना जाता है इसको, मुर्रा को, ठीक है। बात करते हैं जाफराबादी की। जाफराबादी भैंसों में जितनी भी भैंसें होती हैं उनमें सबसे भारी नस्ल की भैंस है, ठीक है, जाफराबादी, ये आप याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं पंद्रह पर। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह कह रहा है पवन का वेग या गति, ठीक है, मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। आपको बताना है उस यंत्र का नाम जिससे क्या करते हैं, पवन का वेग और गति मापा जाता है। पहला ऑप्शन है बैरोमीटर, दूसरा है रेन गेज, तीस, रेन गेज, तीसरा है विंड वैन, चौथा है आपका एनीमोमीटर। इन चारों में से बताइए किसकी सहायता से क्या करते हैं, पवन का वेग या गति को मापते हैं, ठीक है। पहले ऑप्शन की बात कर लेते हैं, तो पहला ऑप्शन यानी कि बैरोमीटर। बैरोमीटर से क्या मापते हैं, वायु दाब का मापन किया जाता है, ठीक है। वायु दाब का मापन किससे करते हैं, वो करते हैं बैरोमीटर से, ठीक है। वर्षा की मात्रा किससे मापते हैं, ठीक है, वर्षा की मात्रा किससे मापा जाता है, तो मा, मापा जाता है रेन गेज से। विंड वैन से क्या मापा जाता है, विंड वैन से वायु की दिशा, ठीक है, वायु की दिशा किससे मापी जाती है, वो मापी जाती है विंड वैन से। अब बात करते हैं एनीमोमीटर। एनीमोमीटर से पवन का वेग या गति को मापा जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका यंत्र जो है ये पवन का वेग यानी कि विंड वैन एनीमोमीटर है, ठीक है। इससे क्या करते हैं, पवन की वेग या गति को मापा जाता है, ठीक है। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि फोर्थ नंबर। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं सोलह पर। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह सोलह नंबर क्वेश्चन कह रहा है, भारत में पुरानी पत्तियों का रंग लाल बैगनी होना किस पोषक तत्व की कमी को दर्शाता है, ठीक है। लाल बैगनी कलर अगर हो जा रही है मक्की की पत्तियां तो किस पोषक तत्व की कमी को दर्शाता है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं लाल और कैसी हो गई है, बैगनी कलर की पत्तियां हो गई। तो इसमें चार ऑप्शन है, कैल्शियम है, पोटास है, बोरान है और फास्फोरस है, ठीक है। तो इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए पहले ऑप्शन की बात कर लेते हैं कैल्शियम की। कैल्शियम से क्या होता है, शीर्ष भाग हुकनुमा हो जाता है, ठीक है। शीर्ष भाग कैसा हो जाता है, हुकनुमा हो जाता है, हुकनुमा हो जाता है। तो उसके बाद सेकंड की बात कर लेते हैं, पोटास की कमी से क्या होता है, पुरानी जो पत्तियां होती हैं, पुरानी पत्तियां किनारे से मुड़ जाती हैं, ठीक है। पुरानी पत्तियां किनारे से मुड़ जाती हैं, मुड़ जाती हैं। उसके बाद बोरान से देख लेते हैं, शीर्ष भाग चाकू जैसे हो जाता है, ठीक है। शीर्ष भाग यानी कि ऊपरी भाग जो होता है चाकू के आकार का बदल जाता है, यानी कि चाकू जैसा हो जाता है। तो यहाँ पे चौथा ऑप्शन यानी कि फास्फोरस, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। मक्के में पुरानी पत्तियों का लाल लाल रंग और बैंगनी रंग किस पोषक तत्व के कारण होता है, तो फास्फोरस की, यानी कि फोर्थ नंबर, ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी के कारण क्या होता है, तो पत्तियां कैसी हो जाती हैं, बैंगनी और लाल रंग की हो जाती हैं, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं सत्रह पर। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात कर लेते हैं। सत्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है, एक गाय के बछड़े का जन्म के समय भार 25 किलोग्राम है तो उसे कितनी खीस की आवश्यकता होती है, ठीक है। आपको बताना है कोई बछड़ा है तो जन्म के समय उसका वेट कितना है, 25 किलोग्राम है, तो उसको कितनी खीस की आवश्यकता पड़ेगी, 0.5 किलोग्राम, डेढ़ किलोग्राम, ढाई किलोग्राम या साढ़े तीन किलोग्राम। इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि 2.5 किलोग्राम उसको आवश्यकता पड़ेगी अगर एक बछड़े का वेट कितना है, 25 किलोग्राम, ठीक है। ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि सी, यानी कि उसके बॉडी वेट का 10% देते हैं, ठीक है। बॉडी वेट का कितना देते हैं, 10% उसको खींच दिया जाता है, ठीक है। तो 25 का 10% आप निकालेंगे तो 2.5 किलोग्राम हो जाएगा, तो ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 18 पर।
अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। हमारे चैनल का नाम है agri coaching by Vikas sir, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर अठारह पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह कह रहा है फलों और सब्जियों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष कब घोषित किया गया था, ठीक है। आपको बताना है फलों और सब्जियों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष कब घोषित किया गया, 2015 को, 2016, 2008, 2021, इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बात करते हैं 2015 से, चलिए शुरुआत करते हैं 2015 से। 2015 में क्या हुआ था, 2015 में अंतर्राष्ट्रीय मृदा वर्ष घोषित किया गया था, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय मृदा वर्ष घोषित किया गया था, ठीक है, 2015 से। 2016 को क्या कहा गया था, अंतर्राष्ट्रीय दलहनी वर्ष घोषित किया गया था, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय दलहनी वर्ष घोषित किया गया था 2016 को। और 2008 को अंतर्राष्ट्रीय आलू वर्ष घोषित किया गया था, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय आलू वर्ष घोषित किया गया था 2008 को। अब यहाँ पूछा फलों और सब्जियों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष बताना है तो 2021 हो जाएगा, यानी कि करेक्ट आंसर, ठीक है। यानी कि 2021 में क्या हुआ, फलों और सब्जियों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं उन्नीस पर। एक दो चीज़ें और आप लोग जान लीजिए, जैसे मान लीजिए अगर पूछ रहा है बागवानी वर्ष कब घोषित किया गया था, ठीक है, तो 2012 में क्या हुआ था, बागवानी वर्ष घोषित किया गया था, ये भी आप याद रखेंगे, ठीक ठीक है। अगर पूछता है अंतर्राष्ट्रीय वन वर्ष कब घोषित किया गया था, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय वन वर्ष 2011 में घोषित किया गया था, ठीक है। और उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय रेशा वर्ष तो 2009 हो जाएगा, ठीक है, 2009 में अंतर्राष्ट्रीय रेशा वर्ष घोषित किया गया था, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय जल वर्ष कब घोषित किया गया था, तो 2007 में अंतर्राष्ट्रीय जल वर्ष घोषित किया गया था। और अंतर्राष्ट्रीय मरुस्थल वर्ष, ठीक है, तो ये भी 2006 में घोषित किया गया था, ठीक है। और अंतर्राष्ट्रीय चावल वर्ष तो 2004 में। इन सब डाटा को आप याद रखेंगे, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय चावल वर्ष कब घोषित किया गया था, 2004 में। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं उन्नीस पर। चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस कह रहा है प्रमाणित बीज पर किस रंग का टैग होता है, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन है कि प्रमाणित बीज पर किस रंग का टैग लगाया जाता है, पीला, सफ़ेद, बैगनी या नीला, इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बात करते हैं, चलिए फर्स्ट फर्स्ट ऑप्शन से स्टार्ट करते हैं, पीला टैग। पीला टैग किस पर लगाया जाता है, प्रजनक बीज पर, ठीक है। प्रजनक बीज पर कैसा कलर टैग लगाया जाता है, पीला कलर लगाया जाता है। और आधार बीज पर किस प्रकार का टैग लगाया जाता है, ठीक है, तो सफ़ेद लगाया जाता है, ठीक है, ये भी याद रखेंगे, आधार बीज पर सफ़ेद रंग का टैग लगाया जाता है, यहाँ पर व्हाइट कलर। उसके बाद बैगनी, बैगनी यहाँ पर देख सकते हैं, इस प्रकार का टैग किस पर लगाते हैं, पंजीकृत बीज पर, ठीक है, जो पंजीकृत सीड होता है उस पर बैगनी कलर का टैग लगाया जाता है। और यहाँ पे पूछा प्रमाणित बीज पर किस रंग का टैग लगाते हैं, तो नीला रंग का टैग लगाते हैं, ठीक है, यानी कि फोर्थ ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, ये प्रमाणित बीज के लिए इस प्रकार का टैग लगाया जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं बीस पर।
चलिए क्वेश्चन नंबर 20 की बात करते हैं। 20 नंबर क्वेश्चन कह रहा है जैम का टीएसएस कितना होता है, ठीक है। आपको बताना है जैम में टीएसएस कितना होता है, यानी कुल घुलनशील ठोस पदार्थ कितना होता है, पैंसठ परसेंट, अड़सठ परसेंट, सत्तर परसेंट या अट्ठाईस प्रतिशत। चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बात करते हैं पहले ऑप्शन से। पहला ऑप्शन यानी कि sixty five percent, sixty five percent T S S किसका होता है, यानी कि जेली का होता है। टीएसएस कितना, 65 परसेंट यानी कि पैंसठ परसेंट। उसके बाद बात करते हैं सेब का कितना होता है टीएसएस, यानी कि सेब का हो जाएगा 68 परसेंट, ठीक है। और 70 परसेंट किसका हो जाता है, ये हो जाएगा कैंडी का, ठीक है। कैंडी का टीएसएस कितना होता है, 70 परसेंट होता है। और केचप का टीएसएस कितना होता है, केचप का हो जाएगा टीएसएस 28 प्रतिशत, ठीक है। तो जैम किससे बनता है, जैम जानते ही हैं सेब से बनता है, ठीक है, सेब से बनाया जाता है। और सेब का टीएसएस कितना होता है, 68 परसेंट होता है, ठीक है। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी सेकंड वाला 68 परसेंट, ठीक है। जैम का टीएसएस अड़सठ परसेंट हो जाएगा और जैम किससे बनाया जाता है, सेब से बनाया जाता है, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं इक्कीस पर। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस पर। इक्कीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है विषैले प्रभावों को दूर करने वाली औषधि को क्या कहते हैं, ठीक है। विषैले प्रभावों को दूर करने वाली औषधि को क्या कहा जाता है, तो एंटीडोट कहा जाता है, ठीक है। यानी कि सेकंड वाला ये सही हो जाएगा, एंटीडोट कहा जाता है जो विषैले प्रभावों को दूर करने वाली औषधि काम में लेते हैं। इसमें कौन कौन सी औषधि आएंगी, जैसे एल्ट्रोपोन, ठीक है, एल्ट्रोपिन ये आ जाएगा, और विटामिन विटामिन ए, ठीक है। इस प्रकार की औषधियाँ जो होती हैं वो एंटीडोट कहलाती हैं, जो विषैले प्रभाव को दूर करती हैं। उसके बाद बात करते हैं एंटीबायोटिक। एंटीबायोटिक में पेनिसिलिन, ठीक है, पेनिसिलिन किस प्रकार का है, ये पेनिसिलिन जो होता है एंटीबायोटिक होता है। उसके बाद बात करते हैं डिओडोरेंट, ठीक है, डिओडोरेंट इस ये आता है फिनाइल, इसमें आ जाएगा फिनाइल, ठीक है, फिनाइल आ जाएगा इसमें। उसके बाद एक्सपेक्टारेंट, इसमें आ जाएगा अफीम, ठीक है, अफीम औषधि आ जाएगी जो एक्सपेक्टारेंट कहलाएगी, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। तो हमारे क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा एंटीडोट, ठीक है, यानी कि बी वाला क्वेश्चन सही हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस पर। चलिए क्वेश्चन नंबर बाईस, क्वेश्चन नंबर बाईस कह रहा है विंटर चेरी किसे कहा जाता है, ठीक है, आपको बताना विंटर चेरी किसे कहा जाता है, अश्वगंधा को कहा जाता है, अफीम को कहा जाता है, सफेद मुसली को कहा जाता है या तुलसी को कहा जाता है। इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट हो जाएगा जिसको विंटर चेरी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी अश्वगंधा। अश्वगंधा को क्या कहा जाता है, विंटर चेरी के नाम से जाना जाता है। बात करते हैं अफीम को। अफीम को क्या कहते हैं, काला सोना के नाम से जाना जाता है। काला सोना किसे कहते हैं, अफीम को कहा जाता है, ये आप याद रखेंगे। सफ़ेद मुसली, सफ़ेद मुसली को क्या कहते हैं, सेकंड शिलाजीत कहा जाता है, ठीक है, सेकंड शिलाजीत कहा जाता है, ये आप याद रखेंगे। उसके बाद तुलसी की बात कर लेते हैं। तुलसी को अमृत बूटी कहा जाता है, ठीक है, अमृत बूटी कहा जाता है, ये आप याद रखेंगे। तो हमारे क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा यानी कि अश्वगंधा, जिसे विंटर चेरी के नाम से जाना जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं तेईस पर। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस पर। तेईस नंबर क्वेश्चन कह रहा है जैविक खेती उत्कृष्टता केंद्र कहाँ स्थित है, ठीक है, आपको बताना है जैविक खेती उत्कृष्टता केंद्र कहाँ स्थित है। नाता फार्म कोटा में, चित्तौड़गढ़ या छत्रपुरा बूंदी में या झालावाड़, इन चारों में से बताइए कहाँ पर है, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि झालावाड़ में, ठीक है। झालावाड़ में क्या जैविक खेती उत्कृष्टता केंद्र बनाया गया है, ठीक है। ये राजस्थान का डिस्ट्रिक्ट है झालावाड़, ये आप याद रखेंगे। नाता फार्म जो कोटा के अंदर राजस्थान में है, यहाँ पर नींबू फार्म है, ठीक है, नींबू फार्म है, ठीक है। उसके बाद चित्तौड़ चित्तौड़गढ़ की बात कर लेते हैं, यहाँ पर सीताफल सीताफल का फार्म बनाया गया है, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। बाकी छत्रपुरा, यहाँ पर क्या होता है, सब्जी उत्कृष्टता केंद्र बनाया गया है, ठीक है। सब्जी उत्कृष्टता केंद्र कहाँ पर बनाया गया है, छत्रपुरा बूंदी के अंदर। ये तीनों ही चारों स्थान जो है राजस्थान में, राजस्थान के डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है, ये आप याद रखें। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं चौबीस पर। चलिए अगर आप लोग हमारे कोचिंग कोचिंग पर या हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। हमारे चैनल का नाम है agri coaching by Vikas sir, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर चौबीस, चौबीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है खीरा वर्गीय नर पुष्पों की संख्या बढ़ाने हेतु हार्मोन्स है, ठीक है, आपको बताना है ऑक्सीन है, जिब्रेलिन है, इथाइलिन है या साइटोकाइनिन है, इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा यहाँ जिब्रेलिन, ठीक है। जिब्रे जिब्रेलिन का क्या उपयोग होता है, यानी कि खीरा वर्गीय जितनी भी सब्जियां होती हैं या कुकुरबिटेसी जितनी भी फैमिली होती है, परिवार की सब्जियां होती हैं, उसमें नर पुष्पों की संख्या बढ़ाने वाला हार्मोन्स होता है, ठीक है, जिब्रेलिन। और बात करते हैं इथाइलिन। इथाइलिन क्या होता है, मादा पुष्पों को बढ़ाता है, ठीक है, मादा पुष्पों की संख्या को बढ़ाता है कौन, इथाइलिन। और साइटोकिन साइटोकाइनिन क्या करता है, कोशिका विभाजन करता है, ठीक है, कोशिका विभाजन में कौन सा काम करता है, ये साइटोकाइनिन करता है। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं 25 पर। चलिए क्वेश्चन नंबर 25 पर। 25 नंबर क्वेश्चन कह रहा है भैंस की सबसे बड़ी और भारी नस्ल कौन सी है, ठीक है, आपको बताना है इन चारों ऑप्शन में से भैंस की सबसे बड़ी और भारी नस्ल कौन सी है। भदावरी है, जाफराबादी है, मुर्रा है, कांकरेज है, चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। यानी कि इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जाफराबादी, ठीक है। जाफराबादी जो कि भैंस भैंस की जितनी प्रजाति होती है सबसे भारी नस्ल होती है, ठीक है, सबसे भारी नस्ल होती है। इसको क्या कहते हैं, मिनी एलिफेंट के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, क्या कहते हैं, मिनी एलिफेंट के नाम से भी जाना जाता है, ये आप याद रखेंगे जाफराबादी को, ठीक है। इसका वेट कितना होता है, 600 किलोग्राम वेट होता है, ठीक है। एक भैंस का कितना वेट होता है, 600 किलोग्राम वेट होता है। बात कर लेते हैं भदावरी की। भदावरी क्या होती है? भदावरी जानते ही हैं, इसका कलर कैसा होता है? भदावरी का तांबे जैसा होता है, ठीक है। तांबे जैसा कलर किस नस्ल का होता है? तो भदावरी जो भैंस की प्रजाति है इसका तांबे जैसा कलर होता है और इसमें वसा प्रतिशत कैसा होता है? सबसे अधिक होता है, यानी कि चौदह प्रतिशत तक वसा इसके अंदर पाया जाता है। बाकी भैंसों में सात प्रतिशत तक वसा पाया जाता है। उसके बाद बात कर लेते हैं मुर्रा की। मुर्रा यानी कि विश्व में सबसे ज़्यादा दूध देने वाली भैंस की नस्ल है, ठीक है, यानी कि भारत में या पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा दूध देने वाली जो नस्ल है वो मुर्रा कहलाती है, ठीक है। और बात कर लेते हैं कांकरेज की। कांकरेज एक गाय की नस्ल है, ठीक है, गाय की सबसे भारी, ठीक है, गाय की सबसे भारी जो नस्ल होती है वो कांकरेज नस्ल है, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। चलिए आज का क्वेश्चन हमारा।